यही आपको फॉलो करना है और फिजिकल एजुकेशन को फोड आना है आपके ओल मुस्ट मेजर चेप्टर्स हमने एक्स्प्लेन कर दिये हैं और एक एक और वीडियो फिजिकल एजुकेशन में पास उने की कैरेंटी भी हम ला रहे हैं जिसको आप करने के बाद सुपर अगली स्कोर कर पाएंगे साल भर अगर फिजिकल एजुकेशन नहीं पढ़ा है तो बस यह पढ़ लिजेगा और अभी जो स्क्रीन में बताने जा रहे हैं वो आपके स्पैसिमेन पेपर और आपके स्लेबस के बेसे इस पर क्या पढ़ें और क्या छोड़ दें तो पे हैं और MCQ सिर्फ और सिर्फ फस पार्ट से हैं किसी भी गेम पार्ट को MCQ में इंक्लूड नहीं किया गया है जितने भी स्पोर्ट्स वाले पार्ट है उसको MCQ नहीं उसमें नहीं इंक्लूड किया गया है तो यह सारे फस पार्ट से फस बुक से लिया गया MCQ है जिसमें सारे आप देख सकते हैं 20 के 20 MCQ है और और क्या करना है यह रहा पहला question question 2, 3 और 4 question 2 जो है वो दसमाग का है again यह बहुत छोटा question है अब type of body है हाँ body types जो हमने पढ़ा था physical fitness पे कुछ questions है training पे question है injuries पे कुछ question है बट सारे question basic level के हैं जैसे की example पढ़ता हूं explain nutrition as a factor affecting physical fitness तो physical fitness में nutrition का क्या role है बस इतना ही explain करना है देखे दो marks का है तो please do not write entire page एक page मतलिक दा लिएगा चार line 6 line that's enough अगर इसमें आपको points स्याद है तो answer को point words लिखी आपको full marks मिल जाएगा ठीक है अब दिखे नेक्स question क्या है any two typical traits of endomorph body मतलब endomorph body को कैसे बचा नहीं है जैसे उसमें fat to the muscle ratio में fat का ratio ज्यादा है यादी होगा यह वो लोग होते हैं जो जल्दी क्या करते हैं fatty हो जा जादातर यह लोग कह सकते हैं weight क्या weight training वाले लेने वाले लोग होते हैं क्योंकि इनकी body में fats जल्दी develop हो जाता है थोड़ा सभी diet लेते हैं और fat यह body थोड़ा bulky होती है उनकी तो यह है इनके body के बारे में हां एक तम आम भासरा में बोले तो एक मोठा लड़का समझ लो और तो कहरना क्या चाहते हैं अगर आपसे दो traits पूछा है तो please write only two traits do not write too much question 3 और question 4 यह हो गए 4 questions चार questions आपको करने है section A में अब जब 4 questions कर रहे हैं तो यह section A में पहला question था आपका 20 माग का जो की mcq था दूसरा तीसरा और चौथा question 10-10 माग का है तो आपने major 50 माग तो आपने यहीं control कर लिए बाकी बचा 50 माग अब section B में आपको क्या करना है section B में आपको किसी दो game में से एक एक question करना है दो games करने हैं और हर game में से एक ही question करना है आप select कर सकते हैं cricket for example देखिए cricket का question number 5 है question number 5 में आप देखे 8 marks का 9 marks का again 8 marks का that means 8 और 8 16 16 और 9 16 और 9 कितना हो गया 25 marks और आप देखे section A में आपके पास cricket का एक और question है again ये भी क्या है आपके लिए 25 marks का है तो कोई एक question करना है cricket से दो question है इस cricket के 5 और 6 वैसे मेरी तो सलह यह होगी कि cricket एक common game है जो ज़्यादा तर आपको पता भी है कुछ नहीं तो कुछ तो लिखी पाओगे क्या कुछ नहीं तो कुछ तो लिखी दोगे क्योंकि cricket हर घर में देखा जाता है हर family देखती है तो मुझे लगता है इसका एक question तो आपको करना ही करना चाहिए हम उ से अगर पूछ रहे है choice पूछ रहे है तो दूसरा game दूसरा game football है again football में दो question है पर करना आपको कितना है एक तो 25 और 25 पचास mark आपके लिए section B में है और 50 mark आपके section A में है हो जाएंगे 100 marks अब आपको क्या decide करना है मेरी अगसला मानना चाहते हैं और आपने अभी तक कोई game तयार नहीं किया है कोई भी game तयार नहीं किया है तो cricket आपका पहला game होना चाहिए और दूसरा game आपका होना चाहिए volleyball क्या कह रहे हैं सर हां मैं ठीक कह रहा हूं दूसरा game आपका volleyball या even basketball होना चाहिए सर ये क्यों कह रहे हैं क्योंकि ये दोनों games में content कम है सही कह रहा हूं द ऐसे ही हर गेम में भी आना चाहिए आपको ने छोटे छोटे कोशन जैसे टर्म्स पूछता है फर एक्जामपल बास्केटबॉल खोल रहा हूँ देखे आपको पहले टर्म्स पूछ रहा है आपको आठ मार्क्स तो यह आठ टर्म्स को एक्स्प्रेन करने के लिए आ जाएगा फिर ड्यूटीज पूछ लिया फिर क्या-क्या स्किल्स चाहिए उस गेम को खिलने के स्किल्स चाहिए उस गेम में होने वाले इवेंट्स का नाम आना चाहिए ट्रॉफीज कौन कौन सी है तो यह बेसिक कोश्चन से जो बार-बार आपको पता है रिपीट होंगई होंगे आपको 25-25 मार्ग के दो कोशन करने है दो अलग-अलग गेम से करने है कोशिश करिएगा क्रिकेट से कर लिजे और दूसरा कोशिश करिएगा आपके चोईस ऑफ गेम जिसको आपने ज़्याद अच्छे से पढ़ा है उसमें से करें और अगर हो सके तो वाली बाल या बास्क स्क्रीन पर आपके लिए स्लेबस इसका खोल देता हूँ स्लेबस ये रहा आपका स्लेबस प्लीज स्लेबस को स्टिकली फॉलो करिए क्योंकि बुक में काफी कुछ एलेवरेट दिया हुआ है कुछ एक्स्ट्रा भी दिया हुआ है तो प्लीज डू नॉट गो बियाउंड इसलेबस जैसे आप इसमें देखेंगे तो आपको इसमें सिर्फ क्या पूछा है कितने फैक्टर्स पूछे हैं इसका मतलब है आपको इसके अलावा फैक्टर्स नहीं करने हैं आपकी बुक में दिये इसमें 10-12 फैक्टर्स हैं पर आपको सिर्फ इन तीन फैक्टर्स में करना है similarly objectives अब objectives में देखें क्या क्या objectives है physical objective है psychological है social है emotional है आप बुक में देखेंगे बहुत सारे objective दी है other than these objective दी है please सिर्फ क्या करिए syllabus में दिया गया और किसी भी इस topic में जब आप ये first part पढ़ रहे है section A का part पढ़ रहे है part 1 पढ़ रहे है तो किसी भी topic में 5-6 points मत याद करिए maximum 3 point याद करिए भली उसमें 10 point क्यों न दिया हो आपको तयार कितना करना है सिर्फ 3 point करना है और सारे chapters को MCQ के नजर से ध्यान दिजए क्योंकि 20 number आपको MCQ में भी आ रहे हैं ठीक है और basic terms में basic terminology पर ज़्यादा focus करिए जो terminology से ectomorph अब आपको पता ही नहीं है कि ectomorph क्या है तो आप उसके body type, traits इन सब को नहीं बता पाएंगे इसलिए basic terms को पहचानिए और उससे related concept पढ़ लिजे रटने की कोशिश मत करिए क्योंकि आप swim, physical अगर education पढ़ रहे हैं तो आपके चारो तरफ यस चारो तरफ आपको यह सिखाया जा रहा था कि योगा करो, exercise करो, breathing करो, running करो तो physical fitness तो हर जगह है है तो यह basic concepts को दिमाग में रखते वे त्यार करना है चलिए मिलते हैं जब हम one short video बनाएंगे जिसमें आपके पूरे physical fitness को एक जगह कवर कर देंगे Bye from now